ओमनमेश्याय जहमाका दोस्तों, हर साल जेट मावश्या के दिन वर्ट सावित्री के वरत रखा जाता है, ऐसी मानियत है कि जो स्वागन महिलाएं इस वरत को रखकर सभी नियमों का पालन करती हैं, उन्हें अखंड सुभाग्यवती होने का वर प्राप्त होता है, वर्ट असर में अमवश्या के दिन कुछ खास उपाई करने से शुफल की प्राप्ती होती है, अधूरे काम पूरे होते हैं, जिनके संतान नहीं है, उनके संतान की प्राप्ती होती है, तो चली वीडियो में आगे बढ़ते हैं, और जान लेते हैं, अमवश्या पर कौन-कौन से उ उद्यतिति के अनुसार वट सावित्रे कवरत 19 मई को रखा जाएगा। जो भी सुहागन महिलाएं वर्ट सावित्री का वरत विदीविधान से करती हैं, पूजा पाट करती हैं, उनके पती क्या यह लंबी होती हैं और अखंड सुभाग्यवती होने का वर्दान प्राप्त होता है। और लाल हरे पीले रंग के कपड़े पहने चाहिए। ध्यान रखें इस दिन आप काले या नीले रंग के कपड़े ना तो पहने नहीं आप चूड़िया पहने। ऐसा करने से अखंड सुभाग्यवती होने का वर्दान मिलता है। यदि आपनी संथान है तो जेट महा की अमावश्या के दिन वर्द सावित्री का व्रद रखें। और इस दिन बर्गत के पेर की साथ बार कम से कम आपको परिक्रमा करते हुए महाँ पर आपको कच्छा सूद बांधना है और आपको संथार प्राप्ति की कामना करनी है। ऐसा करने से आपको संथान सुख की अच्छा जल्दी पूरी होगी। इसके अलावा यदि आपके घर में कोई लंबे समय से आपका कोई कारिया ऐसा है जो अधूरा पड़ा हुआ है। काफी कोशिश करने के पाद भी आपका कोई काम पूरा नहीं हो पारा है। तो जेट मह की अमावश्या के दिन शाम के समय वट प्रक्ष के नीचे आपको पांच घी की दिये जलाने हैं और अपनी मनोकामना जो भी आपकी मनोकामना है उसे बरगत की पेड़ के नीचे दोराना है। ऐसा करने से आपकी जो भी मनोकामना है वो सीगरी पूरी होगी। इसके अलाव व्यक्ति जहां पर भी सोता है खाट के नीचे बैड के नीचे तो उसके नीचे आपको बर्गत की टहनी डग देनी है इस उपाय को करने से आपकी घर में जो भी बिमार है वो दीरी दीरी ठीक होने लगेगा तो दुस्ते अदि आपकी घर में संतान नहीं है आपका कोई समय का नहीं हो पा रहा है तो इन चोटे चोटे सोपाय हो करके आप भी अपने जीवन में चरहरी परेशान को दूर कर सकते हैं इसके अलावा वट-सावित्री व्रत के दोरान अगर कोई सुहागर महिला पहली बार कोई व्रत रखने जा रही है तो उन्हें कुछ बातों का अन खाना चाहती है तो इसमें आप पहले ब्रत में अन खा सकते हैं साम के समय लेकिन ध्यान रखे अन हमेशा साथिक होना चाहिए बिना लेशन प्याज का भूजनी आपको करना है ब्रत का पारण करें तो बर्ग आपको 11 भीगे वे चनने खाकर करना है या बर्गत की कॉपल ब्रत का पारण कर सकते हैं कथा जब सुनी जाती है तो उसमें भी आपको हाथ में भीगे हुए चैनल लेकर ही कथा सुनी है उमीद करती हूँ वीडियो में दीगे जानकारी आप सब के लिए यूसफुल हो कि वीडियो से आप आप जरूर आएंगे वीडियो कर पसंद आए खुश रहे हैं